इधर 36 गड़ के बालोज जीला में जैन समाज को वेबसाइ करने के लिए प्रमुख रुप से जाना जाता है यह समाज सत अहींसा पर्मो धर्मा के बखान करने वाले लोग है देश के विकास में एहम योगदान देते हैं धार्मी क्रियाएं भी विधी विधान से करते हैं इसी क्रम में आज आदिनाथ जैन स्वेतांबर मंदीर संखारी में 28 धोजा महसब विधी विधान से हुआ मंदिर में आकर्सक साथ सज्जा के साथ सुबा विभिन धार्मिक अनुस्थन्थान 17 वेदी पूजन शुरू हुआ पूजा के बाद बड़डिया परिवार की तरफ से धोजा चड़ाई गए इसी के साथ मंदिर के अंदर विराजमान धोजा रोहन के बाद अन्य धार्मिक क्रियाएं आती हुई धोजा का बड़ा ही धार्मिक महत्व होता है यदि आते जाते दूर से ही मंदिर शीखर पर लहराते धोज को प्रणाम किया जाए तो वह प्रणाम प्रणात्मा तक पहुच जाता है वह मंदिर दर्शन जितना लाब मिलता है हमारे बहुत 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 दूर से काफी 200 से अधिक संख्या में हमारे साक्री बालोद कमरोद पहिर धुरूब और साजए पास सिर्धांओटा सिकोशा गुंदरदः के मदिरूпар भड़ा आज जो साकरी में हम हर्स उसा से मंदिर की द्वजा आरोहन का कारिक्रम कर रहे हैं यह परमात्मा का मंदिल जिनाले जहाँ जहाँ भी विराजित होते हैं परमात्मा वहाँ अपने भोतिग वाद से आध्यात्मिक वाद में हम कैसे चाए इसकी प्रेणा मिलती है हम स्वयम को पहचानते हैं और संसार के चका चौन से दूर होकर सच्ची सांती सच्चा सुख और सच्चे आनन्द को प्राप्त करते हैं जहां जहां भी प्रभु विराजमान होते हैं महा सुख सांती आनन्द हर समय बढ़ता जाता है और जैसे जैसे परमात्मा की धजा लहराती है वैसे वैसे भी परमात्मा सभी जीव की किस्मत उपर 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 और सुपर होते जाती है